स्टोरी की स्टार्ट होती है हमारे ड्रामे की फीमेल लीड तोंग वेई से, जो कि एक बहुत ही फेमस इंटरनेशनल negotiator है। वहाँ पर वो एक बहुत ही बड़ी मीटिंग को नेगोशिएट करती है और उसका पार्टनर्स को कन्विंस करती है कि उन्हें डील साइन करनी चाहिए। तोंग भी बहुत ही ज़्यादा टैलेंटेड है, इसकी वजह से उसका फ्रेंड जो कि उसका काफ़ी लंबे टाइम से फ्रेंड है, बट उसका सीक्रेट क्रश दरअसल तोंगवी पे रहता है। तियान यू जो कि तोंगवी को पसंद करता है, पर तोंगवी उसे सिर्फ उसे वैसे फ्रेंड जोन कर देती है हर बार, पर बंदा ट्राई हर बार करता है। सो इसे छोड़ते हैं और अपने मेन लीड पर आते हैं। शियाफे जो कि एक अमीर बाप की औलाद है और उसके बाद उसके पास भर भर कर पैसा है। वो दरअसल शियाओ कॉरपोरेशन का एक और इकलौता वारिस है, इसीलिए उसके फादर चाहते हैं कि वो जल्दी से जल्दी बिजनेस को अपने हाथों में ले ले, पर शियाओ के हिसाब से उसे घंटा फ़र्क नहीं पड़ता कि आखिर कंपनी में क्या हो रहा है। उसके हिसाब से उसे पैसे बनाने वाली मशीन नहीं बनना है, उसकी खुद की ज़िंदगी है, खुद की लाइफ है। सो उसे फ़र्क नहीं पड़ता कि कंपनी घाटे में जाए या फिर फ़ायदे में, ही डजेंट केयर। यहाँ पर हम देखते हैं कि इटली का रेसलिंग मैच कर रहा होता है। यहाँ पर सभी लोग पहले तो उसे बहुत ही ज़्यादा हाइप करते हैं कि नहीं नहीं भाई, ये पतला दुबला सा बंदा कहाँ से जीतेगा, पर जैसे ही शाओफेई खेलना स्टार्ट करता है और उसके बाद उस बंदे को उठा उठा कर पटकता है और फाइनली उसे जीत लेता है। अपने जीते हुए पैसे भी उस बंदे को ही दे देता है और कहता है कि ठीक है भाई, इसे तुम अपना घर चला लेना, मुझे इन पैसों की ज़रूरत नहीं है, मेरे पास तो भर भर कर है। तभी उसके छोटे भाई को देखते हैं जो कि अपने ब्रदर को लेने के लिए आया था, because अगले दिन फैमिली मीटिंग होने वाली है जो कि महीने में एक बार होती है, उस सभी को अटेंड करना होता है। लेकिन शाओफेई के नखरे तो कुछ अलग ही हैं और वो कहता है कि जस्ट चिल, मुझे पता है कि मुझे वहाँ पे आना पड़ेगा, अगर मैं नहीं गया तो डैड सुना सुना कर। उसका ब्रदर उसे अभी लेने के लिए आया था because उसे शाओफेई पर बिल्कुल भी यकीन नहीं है, क्या पता वो कहीं भाग गया। शाओफेई उसे कुछ छोटे मोटे से ड्रग्स देता है, जिसके बाद वो अचानक से ड्रंक हो जाता है और आफ्टर that कहता है कि ब्रदर तुम घर जाओ, मैं पक्का कल आ जाऊँगा। इसके बाद हम शाओफेई के फादर को देखते हैं जो कि दरअसल शाओफेई का वेट कर रहे थे, पर शाओफेई सबसे ज़्यादा लेट आता है। इसके बाद वो मीटिंग में अपने डैड को ग्रीट भी नहीं करता और बहुत ही एरोगेंटली बिहेव करता है। आफ्टर ऑल उसका अमीरी बिहेवियर हम देख ही सकते हैं। उसकी स्टेप मॉम है जो कि उसे काफ़ी पसंद करती है, पर शाओफेई के हिसाब से उसकी mom was the best. After that उसका अपने डैड से भी झगड़ा हो जाता है जो कि उससे कह रहे थे कि अपनी कंपनी को संभाल लो, बट शाओफेई वाज लाइक कि I really don't care, अगर वो पानी में जाती है तो पानी में चली जाए, मुझसे क्या फ़र्क पड़ता है। यहाँ पर उसके डैड उसके इस एरोगेंट से बिहेवियर को देखकर बहुत ही ज़्यादा परेशान थे कि ये बंदा बड़ा कब होगा। उन्हें पता है कि शाओफेई बहुत ही ज़्यादा टैलेंटेड है, वो इस कंपनी को आसानी से संभाल सकता है अगर वो थोड़ा सा सीरियस हो। यहीं पर हम शाओफेई को देखते हैं जो कि दरअसल अपनी मॉम के पास बैठा हुआ था। हमें पता चलता है कि उसकी मॉम काफ़ी ज़्यादा बीमार है और उसके डैड ने दूसरी शादी कर ली है और उसकी मॉम अब हॉस्पिटल में ही अपनी सारी ज़िंदगी काट रही हैं। हम तोंगवी को देखते हैं जिसकी सिस्टर गलती से यहाँ पर एंटर कर जाती है because वो दरअसल चाइना से भागकर न्यूयॉर्क आ गई थी।
तोंगवी उसे पकड़ने की कोशिश करती है बिकॉज़ उसे वापस उसे चाइना ले जाना है, लेकिन शियाओफेई अपने इन मोमेंट्स में तोंगवी को दिखता है और कहता है कि तुम कौन हो। तोंगवी गलती से उसकी पर्सनल प्रॉपर्टी में घुस गई थी। इसके बाद वो तोंगवी और उसकी फ्रेंड को डराता है कि तुम दोनों की हिम्मत कैसे हुई यहाँ पे घुसने की, तुम्हें पता है कि किसी की पर्सनल प्रॉपर्टी में घुसना कितना बड़ा क्राइम है। तोंगवी सिचुएशन को देखकर उसे सॉरी बोलती है और वहाँ से चली जाती है, बट यहीं पर इनकी मीटिंग ख़त्म नहीं होती, ये दोनों फ्यूचर में मिलने वाले हैं। उसके बाद शियाओफेई अपनी मॉम के होम टाउन को दरअसल अपनी बिजनेस प्रॉपर्टी बनाने का सोचता है और अपने डैड से स्टील के बारे में बात करता है। उसके डैड उसकी इस क्यूरियोसिटी को देखकर काफ़ी इंप्रेस होते हैं, बट कहते हैं कि ठीक है मुझे कन्विंस करो। इसके बाद शियाओफेई कहता है कि ठीक है, अगर आपको कन्विंस नहीं होना तो मैं तो वैसे भी चाइना वापस जा रहा हूँ। उसके डैड को पता था कि शियाओफेई को कोई भी नहीं रोक सकता, इसीलिए वो शियाओफेई को ना ही ना बोलते हैं और ना ही हाँ। वो कहते हैं कि जा भाई जो करना है कर, बस कुछ तो कर अपनी ज़िंदगी में। उसके डैड चाहते हैं कि वो शियाओफेई को अच्छे से बिजनेस में लॉन्च करे, पर शियाओफेई इसके लिए तैयार नहीं है। वो चाहता है कि वो खुद का कॉपरेशन स्टार्ट करे। तभी उसके डैड कहते हैं कि ठीक है ये तुम ट्राई कर सकते हो। इसके बाद अपने डैड को बिना बताए पहुंच जाता है चाइना और यहाँ पर वो हमारे ड्रामे की सेकंड फीमेल लीड से भी मिलता है, जो कि उसके डैड से काफ़ी ज़्यादा क्लोज है। और उसके बाद वो शियाओफेई को पहचान लेती है। शियाओफेई उसे वार्न करता है कि उसके डैड को मत बताना। तभी वो कहती है कि ओके नहीं बताऊंगी। यहाँ पर शियाओफेई एक आंटी की भी हेल्प करता है जिनकी तबीयत इकोनॉमी क्लास में ख़राब हो जाती है, जिसके बाद उन्हें बिजनेस क्लास की सीट देकर इकोनॉमी में पहुँच जाता है। तभी वो लड़की कहती है कि तुम ये करने वाले हो। शियाओफेई कहता है कि इट्स ओके, अभी भी जवान हूँ, मुझे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता कि हम कहाँ बैठे, वैसे भी बैठना ही तो है, इसीलिए लेट्स चल। इसके बाद हमारी second female lead first meet में ही हमारे मेन लीड से इम्प्रेस हो जाती है। तोंगवे की कंपनी में हम देखते हैं कि तोंगवे को काम दिया जाता है कि शियाओफेई दरअसल अपनी कंपनी ओपन करने वाला है, इसलिए हमें हमें उनकी हेल्प करनी पड़ेगी ताकि वो इस कंपनी को अच्छे से स्टेबलाइज कर सकें। इसलिए वो सारा काम तोंगवे को देखते हैं कि उन्हें जाकर शियाओफेई को कन्विंस करना है कि उनके साथ काम करना स्टार्ट करें। ये प्रोजेक्ट काफ़ी ज़्यादा बड़ा होने वाला है जो कि तोंगवे की कंपनी को भी बहुत ही बड़ा फ़ायदा देगा, इसलिए वो अपने सबसे अच्छे एम्प्लॉय तोंगवे को ही काम देते हैं। तोंगवे बहुत ही ज़्यादा सर्च करती है शियाओफेई के बारे में कि आखिर वो बंदा कैसा है, क्या खाता है, क्या पीता है, कितनी गर्लफ्रेंड है और उसका नेचर कैसा है, पर उसे अभी तक शियाओफेई के बारे में कुछ भी ढंग से नहीं पता था। हाँ, वो अनलकीली दोबारा से शियाओफेई से मिलती है, वो भी बहुत ही अनयूजुअल कंडीशन में रोड साइड पर, जो कि उसके कार से सिर्फ टक्कर खाने वाली थी। तभी यहाँ पर शियाओफेई उस पर गुस्सा करता है कि तुम्हें मरने का शौक है तो कहीं और जाकर मरो ना, मेरी कार के सामने क्यों मरना है तुम्हें। इसके बाद तोंगवे को देखता है और तोंगवे उसे देखती है कि अच्छा तो ये तो वही बंदा है। उस टाइम तो उसे सिचुएशन की वजह से कुछ भी नहीं कहा था, लेकिन ये बंदा कुछ ज़्यादा ही एरोगेंट नहीं है, अभी भी हम ही पर ही चला रहा है, जबकि गलती तो इसकी भी है। इसके बाद वो कहती है कि ठीक है तुम सॉरी बोल कर यहाँ से जा सकते हो। तभी शियाओफेई उसे पहचान लेता है और कहता है कि ओह तुम तो वही चोर हो ना जो कि मेरे पर्सनल प्रॉपर्टी में घुसी थी। तोंगवे कहती है कि ऑफकोर्स तुम्हें क्या लगता है? तभी शाओफे उसे चिपकने लगता है और कहता है कि क्यों ना हम यहाँ पर ड्रिंक करें, उसके बाद कुछ एंजॉय करें। तोंगवे कहती है कि ऑफकोर्स। इसके बाद वो आगे से जाने लगता है और तोंगवे उसके ऊपर अपने शूज़ फेंकती है, उसके फ्रेंड भी उसके ऊपर शूज़ मार कर वहाँ से भाग जाती है। शाओफे कहता है कि कितनी एरोगेंट लड़कियाँ हैं, मतलब कुछ भी करेंगी। यहाँ पर बेचारा इन सभी के जूते खा लेता है और उसके बाद अंदर अपने फ्रेंड से मिलता है और बताता है कि बता अभी वो दो खराब लड़कियों से मिला जिन्होंने उसके ऊपर जूते उठाकर मारे। तभी वो कहते हैं कि देख भाई, यहाँ पर किसी से भी ऐसे फ्लर्ट करना बिल्कुल भी सही नहीं है, because हम अभी चाइना में हैं, इसलिए थोड़ा लिमिट में रहो अगर तुम्हें सड़क पर जूते नहीं खाने हैं तो। तोंगवे को शाओ कॉर्पोरेशन के प्रेसिडेंट शॉफी से मिलना था, मतलब हमारे मेन लीड से, पर उसकी कोई मीटिंग ऑफिशियली फिक्स नहीं हो पाती। उसे नहीं पता था कि शाओ कॉर्पोरेशन का मालिक कोई और नहीं, वही बंदा है जिसे कि उसने जूते उठाकर मारे थे। लेकिन काफ़ी कोशिश करने के बाद और पूरे दिन वेट करने के बाद वो फाइनली शॉफी से मिल जाती है। शॉफी कहता है कि देखो मेरा पीछा कर रही हो क्या, क्या चाहिए तुम्हें? तभी तोंगवेई समझ आती है कि ये शॉफी है। इसके बाद अपने थोड़े सेंस में आती है because तोंगवेई कुछ ज़्यादा ही मेच्योर है। इसके बाद वो कहती है कि मैं दरअसल यहाँ पे आपसे बिजनेस के बारे में बात करने आई हूँ। शाओफी पहले तो उसे इग्नोर करता है, तोंगवेई उसका उसके रूम में पीछा करती है। तभी शाओफी उसे डराने के लिए कह देता है कि तुम मेरे रूम में आधी रात को एंटर कर गई हो, तुम्हें पता है ना कि इसका मतलब क्या है? शाओफी कहती है कि अगर मुझे पता नहीं होता तो मैं यहाँ पर नहीं आती। तोंगवेई का इतना कॉन्फिडेंस देखकर शाओफी भी उसे इम्प्रेस हो जाता है और कहता है कि तुम्हारा कोई बॉयफ्रेंड है? तोंगवी कहती है कि I am sorry but ये मेरा पर्सनल मैटर है। जब तोंगवी उसे इग्नोर करती है तो शाओफी उसके साथ और भी ज़्यादा चिपकने की कोशिश करता है और अट्रैक्ट होता है। तोंगवी बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल है, वो उसे कोई भी मौका नहीं देती। उनकी बिजनेस साइड पर सिर्फ एक ही प्रॉब्लम थी कि कांटी अपना घर वहाँ से मूव ऑन करने के लिए तैयार नहीं थी, उसकी वजह से जो कंस्ट्रक्शन है वो स्टार्ट नहीं हो सकता था। उसके बाद तोंगवी की टीम दरअसल उन्हें कन्विंस कर लेती है और उसके बाद शाओफी उससे और भी ज़्यादा इंप्रेस होता है कि लड़की तो काम की है। इसके बाद उसे अपने साथ लंच के लिए इनवाइट करता है। तभी तोंगवी कह देती है कि I am sorry, पर शाओफी उसे फिर भी पकड़ कर अपने साथ ले ही जाता है। आफ्टर that ये दोनों कुछ डिस्कशन करते हैं और बातें करते हैं। तोंगवे को शाओफी इतना भी एरोगेंट नहीं लगता जब उसे अच्छे से जानती है। तभी उसका फ्रेंड तियान यू भी उसे यहाँ पर देख लेता है, जो कि शाओफी के साथ कुछ ज़्यादा ही घुल मिल गई थी। वो यहाँ पर जेलस होता है because तोंगवे उससे कभी भी इतना फ्रेंडली नहीं हुई है। ड्रामे की सेकंड फीमेल लीड को देखते हैं, जहाँ पर उसके डैड उसे बताते हैं कि वो लास्ट टाइम शाओफी के डैड से मिली थी। तभी वो कह देती है कि हाँ, और तुम्हें शाओफी मिला? तभी वो कह देती है कि हाँ, उसे कुछ मिला बट अनयूजुअल कंडीशन में। तभी उसके डैड कहते हैं कि क्या तुम्हें शाओफी पसंद है? हमारी सेकंड फीमेल लीड कह देती है कि हाँ, उसे शाओफी पसंद है। इनका रिलेशन आगे जाकर लव ट्रायंगल में कन्वर्ट ज़रूर एंड ज़रूर होने वाला है। फिर हम तोंगवी और शाओफी को देखते हैं, जहाँ पर तोंगवी की कार खराब हो जाती है और शाओफी उसे लिफ्ट देने की बात करता है। तोंगवी समझ जाती है कि जब तक वो नहीं जाएगी बंदा उसे परेशान ही करता रहेगा। इसके बाद वो कहती है कि ठीक है, ओके, चलो चलते हैं। और इसी के साथ हमारा ये पार्ट यहीं पर ख़त्म हो जाता है। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ। Thank you so much guys for watching.